जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग Class 11 का hindi core का weekly test जो आप लोगों का 26 तारीख को होने वाला है उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं। तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है और साथ ही साथ यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी वाले आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाता रहे। इसके अलावा जो आज का ये वीडियो है हमारा, ये थोड़ा सा खास होने वाला है। सबसे पहली बात, इंपॉर्टेंट बात, हम weekly test syllabus के बारे में अगर थोड़ी सी चर्चा करेंगे जिससे आप लोगों का जो है आ, आप लोगों को भी थोड़ी जानकारी प्राप्त हो जाएगी कि आप लोगों का जो weekly test आर्ट्स वालों का लिए जो जारी किया गया था उसमें आप ध्यान से देखोगे तो weekly test में सिर्फ आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी एंड पॉलिटी, बस इसका ही सिलेबस आपको दिया जाता है। उसके बाद ना हिंदी का दिया जाता है ना इंग्लिश का दिया जाता है, इसका सिलेबस नहीं दिया जाता है। इसीलिए जो है इसको ये कंफर्म कर पाना कि कौन से महीने में कौन सा पढ़ाई करना है, ये इसमें कंफर्म नहीं हो पाता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग 26 October के लिए मिक्स क्वेश्चन करेंगे, हर एक चैप्टर हर एक चैप्टर से रिवीजन करने वाले हैं। तो शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा, वीडियो काफ़ी मस्त होने वाला है। और सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी वाले आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और WhatsApp group को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। सबसे पहला सवाल देखिए क्या है, कह रहा है आपसे घर की याद कविता किसके द्वारा रचित है, यानी कि एक कविता है घर की याद। अब आपको बताना है कि ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये भवानी प्रसाद मिश्र के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन घ इसका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरे सवाल की अगर हम बात करें तो कवि ने घर की याद कविता कहाँ लिखी थी, तो कवि ने घर की याद कविता को लिखा था कारावास में, यानी कि जेल में। ठीक है, नेक्स्ट आइए अगले सवाल पे। अगला सवाल है हमारा, कविता का गांधी किसे कहा जाता है? कविता का जो गांधी है वो किसको कहा जाता है, तो ये कहा जाता है भवानी प्रसाद मिश्र को कविता का गांधी कहा जाता है। अगला सवाल है हमारा कि किस आंदोलन में भाग लेने के कारण भवानी प्रसाद मिश्र को जेल जाना पड़ा था, तो वो कौन सा आंदोलन था? भारत छोड़ो आंदोलन था। ऑप्शन गो इसका राइट आंसर होगा। दूसरा सवाल देखिए हमारा, कह रहा है आपसे भवानी प्रसाद मिश्र को भारत सरकार ने किस उपाधि से सम्मानित किया था, तो भवानी प्रसाद मिश्र को भारत सरकार ने मध्य प्रदेश का शिखर सम्मान, साहित्य अकादमी, पद्मश्री सम्मान, इनमें से सभी, यानी ऑप्शन घ इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आइए, कह रहा है आपसे घर की याद कविता कब लिखी गई थी, तो घर की याद कविता जो लिखी गई थी वो लिखी थी जेल प्रवास के दौरान, यानी कि जेल में रहने के दौरान लिखी गई थी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर आइए सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे कहा जा रहा है भवानी के पिता दंड कितनी बार करते थे, तो भवानी के जो पिताजी थे वो जो दंड किया करते थे वो 260 बार किया करते थे। भारत छोड़ो आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था, तो भारत छोड़ो आंदोलन गांधी जी के द्वारा चलाया गया था। ऑप्शन ग इसका राइट आंसर होगा। भवानी प्रसाद मिश्र को किन को निम्न में से कौन सा पुरस्कार मिला है? तो उनको जो मिला था आपको पता है, पद्मश्री पुरस्कार, गालिब पुरस्कार, शिखर सम्मान, तो इनमें से सभी इसका राइट आंसर होगा। मौत के आगे कौन नहीं हिचकता है? तो मौत के आगे कौन नहीं हिचकता है? उसके पिता। किसके पिता? भवानी प्रसाद के पिता। भवानी प्रसाद मिश्र के अनुसार खुशी का पूर्व किसे कहा, कहा गया है? तो ये जो कहा गया है ये परिवार को कहा गया है। किसको कहा गया है? परिवार को कहा गया है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी रचना भवानी प्रसाद मिश्र की नहीं है? तो इसमें से कौन सी रचना जो होगी वो भवानी प्रसाद मिश्र की नहीं होगी? तो धरती। कौन नहीं है? धरती नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आइए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कवि के पिता, कवि के पिता का जो बोल होता है वो कैसा है आपको बतानी है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर को बादल के गर्जन के समान। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, कवि के पिता ने सोने पर सुहाग सुहागा किसके लिए कहा है? तो कवि के पिता ने सोने पे जो सुहागा कहा है ये कहा है भवानी के लिए। किसके कहा है? भवानी के लिए कहा है। कवि किसे अपना संदेशवाहक, कवि किसे अपना संदेशवाहक बनाया है? तो कवि ने जो संदेशवाहक बनाया है वो सावन को बनाया है। ऑप्शन गौ इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है हमारा कि चंपा काले काले अक्षर नहीं चिन्हित रचना साहित्य के किस विद्या में लिखा गया है? चंपा काले काले अक्षर नहीं चिन्हित, है ना, तो ये जो है रचना के साहित्य में कौन सी साहित्य में आपको लिखा गया बताना है, तो ये कविता में लिखा गया है। ठीक है, किसमें लिखा गया? कविता। कवि त्रिलोचन का मूल नाम क्या है? तो कवि त्रिलोचन का जो मूल नाम है वो वासुदेव सिंह है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका हारे गाढ़े काम सरेगा में हारे गाढ़े क्या है? तो ये जो हारे गाढ़े है ना, ये हो जाएगा आपका कठिनाई में। किसमें? कठिनाई में। चंपा किसकी लड़की है आपको बतानी है, तो चंपा जो यहाँ पर लड़की है वो सुंदर की लड़की है। किसकी लड़की है? सुंदर की लड़की है। कवि क्या गायब देखकर परेशान हो जाता है? तो कवि जो है वो कागज़ गायब देखकर परेशान हो जाता है। कवि त्रिलोचन का जन्म कब हुआ था? तो कवि त्रिलोचन का जन्म हुआ था उन्नीस सौ सत्रह में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। <clears throat> अगला सवाल है हमारा कि विवाह के विषय, विवाह के विषय में चंपा का क्या विचार था? तो विवाह के विषय में चंपा वह कभी विवाह नहीं करेगी, ये इसका चंपा का मानना था। ठीक है, चंपा चौपायों को लेकर चरवाही करने जाती है में कौन सा अलंकार है आपको बतानी है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन घ, अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। चंपा ने किसे झूठा कहा था? चंपा ने किसे झूठा कहा था? राइट आंसर हो जाएगा कवि को। किसको झूठा कहा था? कवि को झूठा कहा था। बजर शब्द का क्या अर्थ होता है? अब ये जो बजर है इसका अर्थ बतानी है, तो ये हो जाता है आपका वज्रपात, यानी जो बिजली गिरती है ना उसे ही कहते हैं। नेक्स्ट है चंपा क्या काम करती है? तो चंपा जो काम करती है वो करती है आपका चरवाही का, यानी कि मतलब जानवरों को चराना।
चिन्हों से स्वर निकलते सुनकर चंपा को क्या होता है? तो चिन्हों से सर स्वर निकलते सुनकर चंपा को क्या होता है? आश्चर्य होता है। क्या होता है? आश्चर्य होता है। कवि ने पढ़ाई करना किसकी इच्छा बताई थी? तो कवि ने जो पढ़ाई करना इच्छा बताई थी वो गांधी जी की इच्छा बताई थी। किसकी बताई थी? गांधी जी की। चंपा के पिता, चंपा के पिता क्या काम करते हैं? अब यहाँ पे चंपा जो है उसके पिताजी क्या काम करते हैं? तो चरवाहे का काम करते हैं। कवि को पढ़ता देख चंपा कैसे सुना करती थी? तो कवि को पढ़ता देख चंपा उसको चुपचाप सुना करती थी। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा कि अप्पू के साथ ढाई साल पाठ का लेखक कौन है? इसका जो लेखक है वो है सत्यजीत राय। पाथेर पंचाली फिल्म कब प्रदर्शित हुई थी? तो पाथेर पंचाली फिल्म जो है वो प्रदर्शित हुई थी उन्नीस सौ पचपन में। अप्पू की उम्र कितना था? अब यहाँ पे आपको अप्पू की उम्र बतानी है, तो अप्पू की जो उम्र थी वो थी छः वर्ष की। कितनी थी? छः वर्ष की थी। अप्पू की माँ का क्या नाम था? तो अप्पू की जो माँ का नाम था वो था सर्वजिया। क्या था? सर्वजिया। नेक्स्ट है आपका भूलो किसका नाम था? अब यहाँ पे भूलो वर्ड इस्तेमाल किया गया है, भूलो किसका नाम था? तो कुत्ते का। नेक्स्ट है आपका अपू के साथ ढाई साल पाठ में मिठाई वाले का क्या नाम था? अब इसमें मिठाई वाले का नाम बताना है तो श्रीनिवास। कौन था? श्रीनिवास। पथेर पंचाली फिल्म में बारिश का दृश्य का शूटिंग किस ऋतु में हुआ था? तो ये हुआ था शरद ऋतु में। किस ऋतु में हुआ था? शरद ऋतु में। पाथेर पंचाली फिल्म में मिठाई वाला किसके घर जाता है? तो यहाँ पे मिठाई वाला मुखर्जी के घर जाता है। सर्वजिया अप्पू का बचा हुआ खाना कहाँ फेंकती है? तो ये जो उसका बचा हुआ खाना फेंकती है गमले में फेंकती है। अप्पू के साथ ढाई साल पाठ में कुत्ते का क्या नाम था? तो इसमें जो कुत्ते का नाम था वो भूलो था। ठीक है, क्या नाम था? भूलो। नेक्स्ट देखिए, इंदिरा ठाकुरिन की भूमिका निभाने वाली महिला का क्या नाम था? तो इंदिरा ठाकुरिन जो महिला थी उसका नाम आपको बताना है, चुन्नी बाला देवी। ऑप्शन घ इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, अप्पू के साथ ढाई साल संस्मरण में किस फिल्म के अनुभव से संबंधित है? अब ये जो है वो किस फिल्म से संबंधित है? तो पाथेर पंचाली फिल्म से संबंधित है। सत्यजीत राय का जन्म कब हुआ था? तो सत्यजीत राय का जो जन्म हुआ वो हुआ था 1921 में। किस फिल्म से सत्यजीत राय को अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त हुई थी? तो कौन से फिल्म के कारण हुआ था? राइट आंसर होगा इसका पाथेर पंचाली। ठीक है, सत्यजीत राय की ज़्यादातर फिल्में किस पर आधारित है? सत्यजीत राय की जो ज़्यादातर फिल्में हैं वो आधारित है आपका साहित्यिक कृतियों पर। किस पर? साहित्यिक कृतियों पर। ऑप्शन घ इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट सवाल है, लॉर्ड कर्जन इस देश में क्या फैला चले गए, है ना। लॉर्ड कर्जन इस देश में क्या फैला चले हैं? तो लॉर्ड कर्जन इस देश में अशांति फैला के चले गए हैं। लॉर्ड कर्जन ने भारतवासियों को गर्म तवे पर किसके समान नचाया? तो किसके समान नचाया था? पानी की बूंदों के भांति नचाया था। लॉर्ड कर्जन भारत में कितनी बार आए थे? तो लॉर्ड कर्जन जो भारत में आए थे वो दो बार आए थे। दिल्ली में कत्लेआम किसने करवाया था? तो दिल्ली में जो कत्लेआम करवाया नादिर शाह ने करवाया था। ठीक है, अगला सवाल है हमारा, दुर्बल गाय बलशाली गाय के चले जाने से प्रसन्न नहीं हुई, इस कथन में दुर्बल गाय से क्या आशय है? तो इस कथन में इसका है भारतीय जनता। दुर्बल गाय का मतलब भारतीय जनता। अगला सवाल है हमारा कि आपके और यहाँ के निवासियों के बीच कोई तीसरी शक्ति भी है, ये तीसरी शक्ति से क्या आशय है? तो इस तीसरी शक्ति से आशय है ईश्वर। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कि आठ करोड़ प्रजा के गिड़गिड़ाकर विच्छेद ना करने की प्रार्थना पर अपने जरा भी ध्यान नहीं दिया, यहाँ किस ऐतिहासिक घटना की ओर संकेत किया गया है? तो ये जो किया गया है बंगाल विभाजन की ओर, है ना। आप इस देश से अलग होते हैं का क्या आशय है? तो आप इस देश से अलग होते हैं इसका आशय है कि भगाए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है विदाई संभाषण लेख में लेखक ने किस पर व्यंग्य किया है? तो यहाँ पर जो लेखक ने व्यंग्य किया है वो किया है लॉर्ड कर्जन पे किया है। किस पे किया है? लॉर्ड कर्जन पे। लॉर्ड कर्जन ने भारत पर कैसा शासन किया? तो लॉर्ड कर्जन ने जो भारत पे शासन किया था वो मनमाना तरीके से शासन किया था। लॉर्ड कर्जन काउंसिल में किसको नियुक्त करवाना चाहते थे? तो लॉर्ड कर्जन काउंसिल में जो नियुक्त करवाना चाहते थे वो एक फौजी अफसर को नियुक्त करवाना चाहते थे। लेखक के अनुसार अंत में लॉर्ड कर्जन की स्थिति कैसी हो गई थी? तो लेखक के अनुसार अंत में जो लॉर्ड कर्जन की स्थिति हुई थी वो क्लर्क के जैसी हो गई थी। नेपोलियन ऑफ पर्शिया के नाम से किस शाह को जाना जाता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा नादिर शाह को। ठीक है, नेक्स्ट है आपका विदाई संभाषण पाठ के लेखक का क्या नाम है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर गो बाल मुकुंद गुप्त। नेक्स्ट है आपका माई लॉर्ड से विदाई के समय कैसा संभाषण करने की लेखक आशा रखता है? तो कैसा रखता है आशा? उदारतापूर्ण, है ना। कोई विदाई ले रहा है तो उदारतापूर्ण विदाई लिया जाता है, तो इस तरह से उसको आशा थी। देखिए, मोटे गत्ते जिल्द वाली नोटबुक जिसके पन्नों पर साल के तीन सौ पैंसठ दिनों के क्रमवार तिथियां आदि सजी रहती है उसको क्या कहते हैं? तो उसको डायरी कहते हैं। आपने देखा होगा कि डायरी के ऊपर जो है तिथि लिखा होता है, टाइम टेबल लिखा होता है, ये सब लिखा होता है। ठीक है, अगला देखो, कह रहा है एनी फ्रैंक की डायरी किन वर्षों के मध्य लिखी गई थी? तो एनी फ्रैंक की जो डायरी लिखी गई थी उन्नीस सौ बयालीस से उन्नीस सौ चौवालीस के मध्य लिखी गई थी।
डायरी लेखक अब किस रूप में लोकप्रिय हो गया है? तो डायरी लेखक जो लोकप्रिय हुआ है तो विद्या के रूप में लोकप्रिय हो गया है। एनी फ्रैंक कौन थी? तो अब जो एनी फ्रैंक थी वो जर्मनी में पैदा हुई एक यहूदी लड़की थी, है ना। अच्छा, आप लोग बताना ये कहानी आप लोगों ने टेंथ में पढ़ा है या फिर नाइन्थ में पढ़ा है, कमेंट कर कर ज़रूर बताना। एनी फ्रैंक का जीवन काल क्या था? तो एनी फ्रैंक का जो जीवन काल है वो उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ पैंतालीस, ठीक है। नेक्स्ट है, नाजियों ने किस पर अत्याचार किए थे? तो नाजियों ने जो अत्याचार किया था यहूदियों पर किया था। अगला सवाल है, एनी फ्रैंक के परिवार में जीवित कौन बचा था? तो एनी फ्रैंक के परिवार में जीवित बचा था उसके पिता। एनी फ्रैंक की डायरी किस भाषा में लिखी हुई थी? तो एनी फ्रैंक की जो डायरी थी वो डच भाषा में लिखी हुई थी, याद रखिएगा। एनी फ्रैंक की डायरी का शीर्षक था, क्या था एनी फ्रैंक की डायरी का शीर्षक? तो the diary of a young girl, ठीक है, यही शीर्षक था, टाइटल। पैरों में पंख बांध कर किसकी डायरी रचना है? तो ये जो डायरी की जो रचना है वो रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है। एक साहित्यिक की डायरी किसकी रचना है? एक साहित्यिक की जो डायरी है वो गजानन माधव मुक्तिबोध की रचना है। नेक्स्ट है आपका, व्यक्तिगत दस्तावेज के रूप में किसे जाना जाता है? तो इसको जो जाना जाता है वो डायरी लेखन को जाना जाता है, है ना। व्यक्तिगत डायरी में क्या लिखा जाता है? पर्सनल बातें लिखी जाती है, बात समझ आई। डायरी के लिखने का उपयुक्त समय कब माना जाता है? तो डायरी के लिखने का जो उपयुक्त समय है सोने से पहले, यानी कि दिन भर जितनी भी घटनाएं घटी है वो सब उसमें लिखा जाता है। आप लोग भी लिखा करो डायरी, ठीक है, एक अच्छा अनुभव मतलब देता है डायरी। अगला सवाल है हमारा, हरी घाटी किस विद्या की रचना है? तो हरी घाटी जो है वो आपका डायरी की रचना है, ठीक है। नेक्स्ट एक बार इसको पढ़ लेते हैं, क्या कह रहा है ये। कह रहा है कि ज़िंदगी तेज़ रफ्तार में इस बात की आशंका हमेशा बनी रहती है कि सतही और फौरी किस्म की चिंताओं के अनवरत हमलों के बीच गहरे आशय वाली घटनाओं और वैचारिक उत्तेजना उत्तेजनाओं को हम भूल जाते हैं। भूलने की इस आशंका से कौन सी विद्या हमें बचाती है? तो ये जो डायरी लेखन होगा ये हमें बचाएगा, है ना। क्या होगा? डायरी लेखन जो होगा ये हमें बचाएगा। आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। हमारे इस वीडियोस को सपोर्ट किया था रोहित सिंह ने देवघर से, ए टू जे गेमर ने, सपना कुमारी रांची से, दिव्या कुमारी रांची से, शबनम नाज ने, सिमरन नाज ने, मुजाहिद अंसारी गिरिडीह से, संदीप कुमार चतरा से, अनु कुमारी गया से, नंदनी धनबाद से, इश्तियाक लकी धनबाद से, सुरेश टुडू दुमका से। यदि आप भी हमारे वीडियोस को सपोर्ट करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में अपना नाम और अपने ज़िला का नाम जरूर टाइप कर दीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट अगले वीडियो से। प्लेलिस्ट पर जाइए जहां पर आप लोगों के लिए फाइनल एग्जाम के सारे वीडियोस अपलोड हो रहे हैं, वहां से अपने परीक्षा की तैयारी आप अच्छे से कर पाओगे। साथ ही साथ आप जो है हमारे कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मैं दे देना चाहता हूँ, आप हमारे WhatsApp group को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां पे सारा अपडेट आप लोगों को मिलता रहता है। दिए गए नंबर पर संपर्क करके या नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे, वहाँ से भी ज्वाइन कर लीजिएगा। और आप लोगों के लिए एक टारगेट बैच चलाया जा रहा है, ठीक है, टारगेट बैच चलाया जा रहा है। टारगेट बैच के बारे में अगर जानकारी लेना चाहते हैं तो फिर आप लोग उसके लिए भी इंक्वायरी कर सकते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट अगले वीडियो में। Thank you.